हलो दोस्तों मैं हूँ गजाल अंसारी और आप देख रहे हैं आज तक भारत लोगसभाचुनाओं 2024 के दूसरे चरण की वोटिंग 26 अप्रेल यानि की आज हो रही है लोगसभाचुनाओं के दूसरे चरण में देश के 13 राज्यों की 88 लोगसभाच सीटों के लिए वोट डाले जा रहे हैं इसके अलावा करनाटा की 28 में सी 14 राजस्थान की 13 महरास्टर और उतरप्रदेश की 88 सीट मध्यप्रदेश की 6 असम और बिहार की 55 सीटों पर वोटिंग हो रही है इसके अलावा 36 गड़ और पश्चिम बंगाल की 3-3 सीट के साथ त्रिपूरा और जम्मू कश्मीर में एक-एक सीट पर मतदान कराया जा रहा है मतदान प्रक्रिया सुभा 7 बजे से शुरू हो चुकी है मतदाता शाम 6 बजे तक अपने मतदिकार कर स्तेमाल कर सकेंगे इस चरण में राहुल गांधी, शशी थरूर, हेमा मालिनी, अरुन गोविल, डॉक्टर महेश शर्मा समेथ कई दिगश नेताओं की सांक दाओं पर लगी है निर्वाचन आयोग ने कहा है कि इस चरण में 1,67,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 के मताबिक 34 लाग 6,000 पहली बार अपने मत का इस्तेमाल करेंगे और 20 से 29 साल के 3 करोड 28 लाग मत दाता हैं वैसे तो दूसरे चरण में 89 सीट पर मतदान होना था लेकिन मध्यप्रदेश की बैतुल सीट पर बहुजन समाज पार्टी के एक प्रत्याशी के निधन के बाद अब तीसरे चरण में मतदान होगा इसे 7 मई तक के लिए टाल दिया गया है लोगसभा चुनाओ के दूसरे चरण में दिल्चस्प मुकाबला है क्योंकि इस चरण में कई प्रमुख हस्तियां चुनावी मैदान में टाल ठोक रहे हैं कॉंग्रिस नेता राहुल गांधी वाइना चरण पूरम सीट से चुनाओ मैदान में हैं और उनका मुकाबला बीजेपी के चेंदर शेखर और माक्सवादी कम्यूनिस्ट पार्टी के पन्यन रविंदरन से हैं मतुरा लोगसभा सीट पर 2014 से बीजेपी का पता का फेहरा रही हेमा मालिनी का मुकाबला कॉंग्रिस के म लगतार तीसरी बार चुनाओ मैदान में ताल ठोक रहे हैं और उनका मुकाबला कॉंग्रिस उमीद्वार करन सिंग उचियारदा से हैं बैंगलूरू दक्षिन से मौजूदा सांसद और बीजेपी युवा मोर्चा के रास्ट्री अध्यक्ष तेजस्वी सूर्या का मुका रहे राज नादगाउ से चुनाव रट रहे हैं टीवी सीरियल रामायन में भगवान राम का किरदार निभाने वाले अरुन गोविल का मेरट लोकसभा सीट पर मुकाबला बहुजन समाजपार्टी के देवरत कुमार त्यागी और समाजवादी पार्टी की सुनीता वर्मा से है आपको बता दे कि इस बार लोकसभा चुनाओ साथ चरणों में हो रहा है आखरी और साथवे चरण के लिए एक जून को मतदान होगा जबकि चार जून को वोटों की गिंती की जाएगी और इस दिन दिगजों की किसमत का फैसला होगा फिलाल इस खबर में इतना ही हमा आइकन को दबाना ना पूले